बॉनिंग स्टुडेंट्स मैं कीर्थी परोहा कक्षा बार्भी जन्रल इंग्लिश की क्लास में आपका बहुत स्वागत करती हूँ मुझे आशा है कि मेरे जो वीडियो में आपको ऑनलाइन उसमें दिख रहे होंगे उनको आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे और समझ रहे होंगे साथी साथ नोट बुक में नोट भी कर रहे होंगे तो चलिए बच्चो जैसा कि हम जानते हैं कि आपका 12th जन्रल इंग्रिश का जो सिलेबस है वो फोर पार्ट में डिवाइड था पार्ट A, Advanced Reading Skill था पार्ट B, Advanced Writing Skill पार्ट C, Grammar Portion और पार्ट D, जो था वो ऊच्छ पार्ट था आज हम शुरू करने जा रहे हों पार्ट B, Writing Skill Writing Skill जो है वो भी बहुत important है और इसके अंतरगत आता है आपका Report Writing जो की 6-8 Marks की हो सकती है तो चलिए पहले हम समझ लें कि report writing क्या है जनरली बच्चे क्या करते हैं जो report writing है उसको याद कर लेते हैं और exam में लिखाते हैं लेकिन आपको इसके basics मालूम होना बहुत जरूरी है तो चलिए शुरू करते हैं What is report writing? अब हम पहले समझेंगे कि report writing क्या है याने किसी भी बात को लिखना लिख के दिखाना एक report तैयार करना A report is a factual description or account regarding something heard, seen or done It is like a formal document written for a specific need जो report होती है एक वास्तविक वर्णन होता है या इसके बारे में घटना क्रम के बारे में जानकारी होती है अब कौन सा घटना क्रम? तो जो आपने कभी सुना, seen याने देखा या done याने जो हो चुका It is like a formal document written for a specific need जो एक किसी विशेश आवशक्ता के तहरे लिखा जाता है ये वो आपचारिक दस्तवेज होता है It may be about an event, an incident, a function, a problem, a survey, an accident, a conversation, discussion, an activity or a project Students are generally asked to write projects, reports in schools Reports can be broadly be classified as informational and analytical अब ये क्या हो सकता है, एक कोई Ghatna क्रम की जानकारी, किसी कारक्रम की जानकारी किसी समस्या के बारे में, किसी सर्वे के बारे में, खोज के बारे में, एक किसी एक्सिडेंट या दुरगटना के बारे में हो सकता है, कन्वर्शेशन किसी बातचीत के बारे में, जिश्काशन कोई चर्चा के रूप में, किसी एक्टिविटी याने कोई आप एक्टिविटी एन अनलिटिकल सूचनात्मक और विशलेशनात्मक रिपोर्ट अब हम देखते हैं इन्फरमेशनल रिपोर्ट याने सूचना प्रद रिपोर्ट क्या होती है एन इन्फरमेशनल रिपोर्ट प्रेजेंटस फैक्ट्स आफ ऐस, अप्राब्लम, सर्वे, events in a factual, precise, clear and objective way without any analysis, interpretation or recommendation while writing informational report, the writer collects, compiles and organizes ideas or facts and writes in a systematic and organized way example, conference reports, seminar reports, trip reports etc जो सूचना प्रद रिपोर्ट जो होती है, वो किसी मामले में, किसी समस्या में, किसी खोज ये सर्वे में बनाई जाती है और ये जो होती है, वास्तिविक होती है, बहुत सटीक होती है और सपश्ट होती है इसके जो objective होते हैं जो देश होते हैं वो कैसे present किया जाते हैं बिना किसी विशलेशन के इसमें लिखने वाले का अपना खुद का कोई मत नहीं होता है ना ही कोई व्याख्या होती है और ना ही कोई सिफारिश की जाती है जब इसको लिखा जाता है तो इसमें writer उन सूचनाओं An analytical report presents data with interpretation and analysis. The report writer analyzes the fact of a case, problem, survey, event or situation objectively and puts forward conclusions, inferences and recommendations. जो विशलेशन आत्मक report जो होती है जो जिनके वारे में हम विशलेशन देते हैं उनमें interpretation और analysis याने विशलेशन और व्याख्या परक्रश्टी को प्रस्तुत किया जाता है इसमें जो लिखने वाला होता है वह किसी भी मामले को, समस्या को, सर्वे को, कोई गटना को या किस report के वारे में सिफारिश दिया करता है, report लिखने के पहले जैसा हमने समझ लिया कि report कितने प्रकार की होती है, लेकिन उस report का format कैसा होता है, तो उसके पहले मैं आपको कुछी जरूर बताना चाहूंगी, कि report लिखने में बच्चों हमेशा ध्यान रखो, जहां ज्यादा से ज करना है, हाँ, लेकिन जब नीचे आप अगर अपना wishlation मत या कुछ देते हैं, क्योंकि नीचे की last की two or three lines में आपका अपना मत या अपनी जानकारी जो है, वो आप देना चाहते हैं, conclusion देना चाहते हैं, वो जरूर आप simple present tense में लिखेंगे, तो ऐसा करने के बाद, अब हम च किसको हम भेज रहे हैं, उसको सम्मोधित किया जाता है, date, किस date पर हम ये report बना रहे हैं, फिर है suitable title heading, अब इसके बाद जो report हम बना रहे हैं, उसका बिना नाम गाओं के दे दिया, तो क्या सही रहेगा, नहीं, तो उसका title हमको देना बहुत जरूरी है, it should be specific and catchy, और कैसा बन to introduce the subject, जब हम कोई paragraph चालू करेंगे, start करेंगे, तो उसमें वो subject को, जिसके बारे में हमको लिखना है, उस report का subject, starting में देना चाहिए, supporting details, और उसे सम्मंधित details देना चाहिए, conclusion, अब हम इसका क्या करते हैं, उपसंहार करते हैं, last में अपने conclusion करके बताते हैं, तो action taken, कौन कौ चीज़ें आवश्यक है, recommendation, कौन सी सिफारिश है, अगर कोई analytical report है, तो, prediction, पूर्वानुमान, किसी के बारे में, किसी घोने वाली घटना के, पहले ही पूर्व में उसको बता देते हैं, तो उसके बारे में analytical report में आता है, पहले signature, winding up report with a summary, थोड़ा चाहिश को summarize करते हुए क करना है, और अपने sign करना है, अपना नाम और designation, करते हैं, एक हम इसका example लेते हैं, और यह बहुत ही बढ़िया है, जो हमेशा exam में आता ही आता है, तो, question है, with the help of the words given, produce a write-up on the NSS camp, यहाँ पर आपको question दिया गया है, कि आपको NSS camp के बारे में, एक report तयार करना है, एक write-up तय दिये गया है, पहला point है, NSS camp at Pratappur village, second point होगा, आपको 100 volunteers, third point है, planting trees, fourth cleaning of drains, fifth adults, literacy classes, अब आपको NSS camp के बारे में, एक write-up maintain करना है, लिखना है, उसमें आपको इन बिंदूओं का भी बढ़न करना है, तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले तो हम उसका title नेम डाल देंगे, NSS camp, अब हम यहाँ पर उन बिंदूओं को लेते हुए, स्टार्ट करते हैं, the NSS unit of high secondary school number 2 धार, आप यहाँ पर दूसरी school का भी नाम लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर mention नहीं कि कौन सी school है, तो NSS unit of high secondary school number 2 धार, organized a camp at Pratappur village, तो high secondary school number 2 धार ने NSS camp को कहां आयो, जितकी है, पर नाम के गाहों में, the camp lasted for 10 days, जो camp है, वो किते दिन तक चला, शिवर किते दिन तक चला, दस दिन तक चला, projects were shorted out, जो project है, जो प्रयोजना है, उसको धून लिया गया, सभी खटा कर लिया गया, क्या के हम को यहाँ पर काम करना है, volunteers works divided into four groups, जो volunteer, जो कारे करता हों का, जो सम्मू था, उनको चार सम्मू हों में बाट दिया गया, tasks were assigned to them, और उनको उनके जो कारे हैं, वो निर्दारित कर दिये गया, किसको किसको दिया, हाँ फॉस्ट आफ ऐल वाइन्डेट सेपलिंग् र जो है उनको प्लांटिए ने उनको ब्रक्षाा रोपित किया गया, उनका ब्रक्षा रॉपन किया गया, Plants were distributed by the Horticulture Department of the district free of cost और Horticulture Department जो जिले का था वहां से free of cost यानि निशुल के रूप से ये सारे पौधे प्राप्त किये गए थे The second phase of the campaign was to educate the villagers about protection of the environment अब इसका जो दूसरा चरण था शिविर का उसमें क्या करना था कि ऐसे गाओं के लोगों को जागरू करना था और सिक्षित करना था किस चीज के लिए Protection of the Environment परियावरण के संदक्षण के बारे में उनको जागरू करना और सिक्षित करना था कैसे किया? Streets and drains were cleaned जो सडकें थी और जो नालिया थी उन सबको क्या किया गया? साफ किया गया जो वालेंटीर से उनने इसमें गाओं के लोगों का सहीओ लेकर साफ किया The villages took part in the cleanliness drive enthusiastically Villages जो गाओं के लोग थे enthusiastically मैंने बहुत अदम में उत्सा पूर्वक बहुत जादा खुशी से तो उनने सब इस जो सफाई सचता अभियान था उसमें भी नोह ने बहुत बढ़ चड़कर और बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें भाग लिया और सबसे बढ़ा शिवर का जो अचीबमेंट था जो उसकी योगिता थी वो क्या थी कि अड़र्ट लिटरेशी कमपेंड तो जो प्राउर शिक्षा अभियान है उसको बहुत ही अच्छे तरह से सक्सेस रूप से पूरा किया गया 50 Adults वर Unrolled for Adult Literacy Program 50 Prod लोगों को क्या किया गया उसमें नमांकित किया गया Adult Literacy Program याने प्रोज सिक्षा अभियान केता है 50 लोगों को 50 Prod विक्तियों को Unrolled भी किया गया और उन्हें सिक्षित भी किया गया इस प्रकार से आपको एक राइट अप लिखने को आएगा इस सबको आप नोट बुक में बहुत अच्छी तरह से नोट करेंगे और इसको अच्छे से याद करेंगे थैंक यू बच्चो अगर कोई आपको कोई कॉश्चन है तो आप कॉमेंट बाक्स में पूच सकते हैं